नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Atul Classes में। मेरा नाम है atul srivastava, मैं हूं commerce and English educator and career coach. आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं LESSON 4 SOCRATES। देखिए, सुकरात या Socrates इस लेसन का नाम है। हिंदी में सुकरात और इंग्लिश में Socrates कहते हैं। रोधा पावर इसके राइटर हैं और आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो मैंने आपके लिए लिखे हैं और हैंड राइटिंग नोट्स आपको भी बनाने चाहिए और लिखने चाहिए अपने हाथों से। तो एक पेन और एक कॉपी लेकर बैठ जाइए और इसे नोट कर लीजिए और इसे रिवाइज करके ज़रूर जाइएगा पेपर में, एग्जामिनेशन में। Short answer type questions. <clears throat> Who was Socrates, where did he live? पहला क्वेश्चन। तो Socrates was a famous philosopher, he lived in Athens. देखिए, जो कीवर्ड हैं, अगर आप कीवर्ड को कहीं भी किसी भी एग्जामिनेशन में लिखते हैं तो आपके पेपर के सही होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। जैसे कि इसने जितना पूछा है उस, उतने का कीवर्ड है कि वो एक फेमस फिलोसफर था। अगर आप ये बात नहीं लिखकर कुछ और लिखते हैं तो आपको मार्क्स अच्छे नहीं मिलते हैं। तो जो बात पूछी जाए उतनी ही बात आपको लिखनी है। अगर आपने पेपर, अगर आपने थ्योरी पढ़ी है, अगर आपने लेसन पढ़े हैं, तभी आप इस बात को लिख पाएंगे। तो इसलिए एग्जामिनर आपसे हर बार की वर्ड पूछता है कि की वर्ड आपका देखता है कि आपने उस चीज़ को लिखा है या नहीं जो उसमें पूछा गया है। तो अगला क्वेश्चन देखिए, what were Socrates teaching? सुकरात की जो टीचिंग थी वो क्या थी? तो Socrates teaching were that everyone should use his reason to see what is right, just, true and honourable, and the people should stop sacrifices to the god and goddess. Who was Crito? Crito कौन था एंड प्लेटो कौन था? एंड प्लेटो, तो Crito and Plato were pupils of Socrates. दोनों ही शिष्य थे Socrates के, प्यूपिल माने शिष्य। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन अगर पूछा जाता है तो लॉन्ग आंसर कैसे आप लिखेंगे? Why was Socrates condemned to death? Socrates को डेथ के लिए क्यों सजा सुनाई गई? Socrates was a famous philosopher in Athens. He was born forty four, four hundred, sorry, four hundred years the birth of Jesus Christ. He was very noble and gentle. He was against sacrifices to God. He was very wise. He taught people what he thought to be just and right. So the young men loved him. He loved Athens. He wanted it to be a perfect state. He taught his pupil and follower the great value of life. He taught his countrymen to use reason and find out what was just, true and beautiful. People of Athens charged him for leading.
The youth asterisk. He was summoned in the court, tried and condemned to death. He was given a cup of poison to drink and put to death. Actually वो एक प्रकार से काफ़ी लोगों को उसने अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लिया था। ये एथेंस के थोड़ा सा विरुद्ध, विरुद्ध जा रहा था रूल के, तो कुछ इस वजह से उसको डेथ की सज़ा सुनाई गई थी। लेकिन उसने डेथ की सज़ा के अकॉर्डिंग काम नहीं किया। He was given a cup of, उसे मिला, उसे क्या मिला, उसे एक जेलर के द्वारा एक कप ऑफ पॉइजन, जहर का प्याला मिला और उसे उसने पी लिया और उसकी मृत्यु हो गई। तो दोस्तों इस तरीके से ये चैप्टर आपका कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट चैप्टर में लेकर बहुत जल्द हाजिर होंगे lesson number, uh, 5, torch bearer, very very important lesson. तब तक के लिए thank you, धन्यवाद। पढ़ते रहिए और ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। मैं आपके लिए प्रे करूंगा कि आपके रिजल्ट में आपके मार्क्स बहुत अच्छे आएँ। तब तक के लिए धन्यवाद।